नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel micro Nagal. और आज के वीडियो में एक ऐसे प्रोडक्ट को लॉन्च करने जा रहा हूं जिसकी इस समय बहुत मांग चल रही है, जो सभी यूजर के लिए बहुत ही यूजफुल प्रोडक्ट है। maxmol कंपनी का Gridsol S M P S battery charger. और दोस्तों यह जो बहुत ही छोटा सा बहुत यूनिक सा प्रोडक्ट आप देख रहे हैं, यह S M P S plus battery charger है, Transformer Less battery चार्जर, जो ग्रिड से भी battery को चार्ज करता है और सोलर से भी battery को चार्ज करता है। टू इन वन है। यह ग्रिड से हंड्रेड वोल्ट से लेकर तीन सौ वोल्ट तक battery को फिक्स टेन एम्पियर से चार्ज करता है। इसी का जो दूसरा मॉडल आएगा फिफ्टीन एम्पियर में, वह भी हंड्रेड वोल्ट से लेकर तीन सौ वोल्ट तक फिक्स फिफ्टीन एम्पियर की चार्जिंग battery को देगा। और सोलर से एक सौ बीस वोल्ट से लेकर तीन सौ वोल्ट तक के solar panel इसके साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो लाइट वेट है, कैरी करना भी बहुत आसान है, कहीं पर भी ले जाकर battery को चार्ज कर सकते हैं। जहां आपका inverter battery को चार्ज करने में चालीस परसेंट तक का एनर्जी का लॉस करता है, वहीं पर यह S M P S charger battery को चार्ज करने में मात्र चौदह पंद्रह परसेंट एनर्जी का लॉस करता है। और वह चौदह पंद्रह परसेंट भी केवल battery की वजह से लॉस होता है। इसकी इफिशियंसी सत्तानवे परसेंट की है, यानी इसका एनर्जी लॉस मात्र तीन परसेंट का है। इसकी चार्जिंग कैपेसिटी, एनर्जी लॉस पूरा डेमो आपको दिखाऊंगा। उससे पहले बैक साइड में भी आपको दिखा देते हैं। यह ग्रिड के लिए मेन लीड है। इसको आप यदि ग्रिड से चार्ज करना चाहते हैं तो ग्रिड से कनेक्ट करेंगे, सोलर से चार्ज करना चाहते हैं तो सोलर से कनेक्ट करेंगे। कूलिंग के लिए फैन दिया गया है और यह स्विच जो आप देख रहे हैं यह battery चार्जिंग हाई लो के लिए है, यानी यदि आप battery को कम एम्पियर पर चार्ज करना चाहते हैं या आपकी battery कम एएच की है तो इसको आप लो पर रख कर चार्ज कर सकते हैं। बड़ी battery है तो हाई पर रख कर चार्ज कर सकते हैं। यदि आपकी battery छोटी भी है, आपने इसको हाई पर भी कर रखा है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे जैसे battery चार्ज होती जाएगी या battery की जो कैपेसिटी होगी यह उसी के हिसाब से अपने एम्पियर को सेट कर लेता है। ऐसा नहीं है कि आपकी battery वीक है और यह उसको भी टेन एम्पियर से चार्ज करेगा, ऐसा नहीं है। यह अपने एम्पियर को ऑटोमेटिक डाउन कर लेगा यदि आपकी battery की कैपेसिटी कम है या आपकी battery फुल चार्जिंग की स्थिति में जा रही है। और यदि कोई battery फॉल्टेड है, खराब है, तो उसको यह चार्ज नहीं करता है। एक खराब battery भी इससे कनेक्ट करके आपको दिखाऊंगा। maxmol कंपनी के इस Gridsol S M P S plus battery charger के अंदर बहुत ही खूबियां हैं। जरूरी नहीं है कि आपको ग्रिड से ही battery चार्ज करनी पड़े, आपकी मजबूरी है, ऐसा नहीं है। आप solar panel से भी अपनी battery को चार्ज कर सकते हैं। यदि आपके पास तीन सौ पैंतीस वाट या पाँच सौ पचास वाट यानी चौबीस वोल्ट में तीन solar panel है तो तीन solar panel को सीरीज करके आप इस S M P S charger से अपनी battery को चार्ज कर सकते हैं। तीन solar panel सीरीज में कर सकते हैं, चार solar panel सीरीज में कर सकते हैं और पांच solar panel भी सीरीज में करके अपनी battery को चार्ज कर सकते हैं। यानी इस Gridsol S M P S plus charger का यूज आप M P P T solar controller की तरह भी कर सकते हैं। इसके अलावा भी इसमें और भी फीचर हैं, बहुत ज़्यादा फीचर नहीं बताता हूं, कुछ लोगों को थोड़ा दिक्कत हो जाती है। वह कौन लोग हैं आप सभी जानते ही हैं, बहुत अधिक बताने की आवश्यकता नहीं है। अब इसका टेस्टिंग भी आपको दिखा देता हूं। battery का यह प्लस टर्मिनल है, यह माइनस टर्मिनल है। तो प्लस टर्मिनल पर हम रेड वायर लगाएंगे और यहाँ पर ब्लैक वायर लगाएंगे। लेकिन गलती से यदि आप रिवर्स वायर भी लगा देते हैं, उल्टे वायर भी लगा देते हैं, तो चार्जर को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, कोई हानि प्रोडक्ट को नहीं होने वाली है। यह जो प्लस टर्मिनल है इस पर मैं ब्लैक वायर कनेक्ट कर रहा हूं और यह जो रेड वायर है इसको मैं माइनस टर्मिनल पर कनेक्ट कर रहा हूं। तो आप देखेंगे कि डिस्प्ले नहीं आएगा, चार्जर ऑन ही नहीं होगा। तो यानी रिवर्स वायर लगाने से प्रोडक्ट को कोई दिक्कत किसी प्रकार की नहीं है। अब वायर को सही तरीके से लगाते हैं। battery कनेक्ट करते ही डिस्प्ले ऑन हो चुका है और battery के वोल्ट और एम्पियर दोनों चीज यह डिस्प्ले पर शो करता रहेगा। S M P S charger की मेन लीड को ग्रिड से कनेक्ट कर देते हैं। आप देख रहे हैं कि यहां पर लोड चालू हो गया है, एक सौ पचहत्तर वाट का लोड चालू हो गया है और डिस्प्ले में आप देख रहे हैं एक बार ए लिखा हुआ आ रहा है और एक बार वी लिखा हुआ आ रहा है। वी के साथ battery के वोल्ट बताएगा और ए के साथ एम्पियर बताएगा। यहां पर आप देख रहे हैं कि लगभग ग्यारह एम्पियर के आसपास की चार्जिंग चल रही है और battery के तेरह वोल्ट हो चुके हैं और ग्रिड से इस समय एक सौ बहत्तर वाट की एनर्जी कंज्यूम हो रही है। तो इस प्रकार दोस्तों आपने देखा है कि एक सौ बहत्तर वाट की एनर्जी ले रहा है और एक सौ तैंतालीस वाट की एनर्जी से battery को चार्ज कर रहा है, यानी उनतीस वाट एनर्जी का लॉस हुआ है। तो इसको यदि परसेंटेज में देखते हैं तो मात्र सोलह परसेंट एनर्जी का लॉस हो रहा है और यह पंद्रह सोलह परसेंट का लॉस भी battery की वजह से होता है, क्योंकि battery को जब चार्ज करते हैं, जिस battery का इंटरनल रेजिस्टेंस जितना अधिक होता है वह battery उतना ही अधिक एनर्जी का लॉस करती है। और दोस्तों इतना ही नहीं, यह battery को प्योर डी सी करंट से चार्ज करता है, यानी battery की लाइफ बढ़ जाती है। आप इसके जो टेन एम्पियर चार्जिंग देख रहे हैं, यह किसी भी सामान्य inverter की बीस एम्पियर की चार्जिंग के बराबर है। जीरो ग्रेविटी से battery को चार्ज करने में सक्षम है। जैसा कि आप inverter के साथ देखते हैं कि यदि battery के वोल्ट टेन वोल्ट या नाइन वोल्ट से नीचे चले जाते हैं तो फिर आपका inverter battery को चार्ज नहीं करता है। लेकिन यह S M P S charger यदि आपकी battery के वोल्ट पांच वोल्ट से भी नीचे चले जाते हैं तब भी उसको चार्ज कर सकता है। जैसा कि inverter के साथ आप देखते हैं कि एक लंबे समय तक यदि battery की ग्रेविटी डाउन रहती है तो फिर आपका inverter battery की ग्रेविटी को मेंटेन नहीं कर पाता है। तो यह S M P S charger किसी भी battery को चार्ज कर सकता है और उसकी ग्रेविटी को मेंटेन करता है। तो इस S M P S charger को आप अपने inverter के साथ भी यूज कर सकते हैं, जिससे आपकी battery की लाइफ तो बढ़े ही बढ़ेगी, आपके बिजली के बिल में भी कमी आएगी। यूज करना बहुत ही आसान है, सीधे दो वायर battery के साथ कनेक्ट करने हैं और आपकी जो मेन लीड है इसको आप कहीं भी ग्रिड से कनेक्ट कर सकते हैं या अपने solar panel के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। दोनों ही तरीके से यह battery को चार्ज करने में सक्षम रहता है। और यह टेन एम्पियर और फिफ्टीन एम्पियर के प्रोडक्ट आपके ट्वेल्व वोल्ट, ट्वेंटी फोर वोल्ट और फोर्टी एट वोल्ट में कंपनी ने निकाले। और दोस्तों यदि इस प्रोडक्ट को आप परचेज करना चाहते हैं तो कंपनी की website W W W dot maxmol dot com पर जाकर अपनी रिक्वेस्ट डाल सकते हैं या कंपनी का helpline number seven four six five double zero five double zero one पर भी आप रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। प्रोडक्ट आपको कैसा लगा, आपके मन में कोई शंका है, कोई सुझाव है, कमेंट में जरूर लिख देना और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर देना। और चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन भी जरूर दबा लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।